पार्ट बाईस निबंद लेखन किसी विशय पर अपने विचार प्रकट करने के लिए लिखे गए लेख को निबंद कहते हैं यदि किसी विशय पर निबंद लिखना हो और साथ में चित्र भी हो तो लिखना असान हो जाता है अच्छे निवन लिखने के लिए पहले नियम लिखित बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए सारी बाते एक निश्चित क्रम से लिखी जाए निभन तै शब्द सीमा के अंतरगर्थ हो उसकी भाशा सरल हो तथा उसमें अशुद्या ना हो छोटे छोटे वाक्यों में अपनी बात लिखे वर्तनी तथा लेग का विशेज ध्यान रखे यदि चित्र हो तो उसकी हर बारीकियों पर ध्यान दे हमने सीखा किसी विशेपर अपने विचार प्रकट करके लिखा गया ले निबंद कहलाता है निबंद लिखते समय शब्द सीमा का ध्यान रखना चाहिए